अगर आपके बच्चे को भी ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर है या ADHD है और आप चाहते हैं कि बच्चे के हर एक एरिया में इंप्रूवमेंट आए, उसकी स्पीच एंड लैंग्वेज में भी इंप्रूवमेंट आए, उसका जो कॉग्निशन है वो भी इंप्रूव हो और साथ ही साथ उसका जो हाइपर एक्टिविटी है वो भी कम हो जाए, तो आज का मेरा वीडियो इसी टॉपिक पे रहेगा कि कैसे हम बच्चे के साथ काम करें। Step by step मैं आपको इसमें बताने वाला हूँ। जैसे एक थेरेपी सेंटर में जो थेरेपिस्ट काम करते हैं बच्चे के साथ, उसी जो स्ट्रेटेजी वो यूज़ करते हैं वही स्ट्रेटेजी आज मैं एक बहुत ही सिंपल तरीके से आपको समझाने वाला हूँ। तो आपको इससे पूरी आ, मतलब आसानी हो जाएगी कि कैसे हम अपने बच्चे के साथ काम कर सकते हैं। तो पूरा मैं एक ज़ीरो लेवल से आपको बताने वाला हूँ और एक एक ज़ीरो स्टेप से मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आपको step by step अपने बच्चे के साथ काम करना है। प्लस मैं वो एक्टिविटीज़ भी आपके साथ शेयर करूँगा कि कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ आप अपने बच्चों को घर में करा सकते हैं जिससे उनके हर एक एरिया में इंप्रूवमेंट आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो इस बहुत ही खास टॉपिक के साथ। नमस्कार सभी को, मेरा नाम राजकुमार है। मैं एक C D A child development aide और एक स्पेशल एजुकेटर हूँ। मैं पिछले चौदह सालों से हमारे बच्चे जिनको ऑटिज़्म और ADHD है उनके विकास के लिए काम कर रहा हूँ। देखिए, आज मेरा ये जो वीडियो बनाने का पर्पस ये है कि मैं चाहता हूँ कि हर एक पेरेंट्स जिनके बच्चे को ऑटिज़्म है वो घर पर बहुत ही आ, आसानी से और बहुत ही अपने बच्चे को समझते हुए एक्टिविटी कराएं और उसके हर एक एरिया को इम्प्रूव कर पाएँ। क्योंकि मैंने ये चीज़ देखा है कि जब हम थेरेपी सेंटर में पेरेंट्स को कोई रिकमेंडेशन देते हैं, बताते हैं कि आप अपने बच्चे के साथ इस तरह से काम करिए, वहाँ पर पेरेंट्स सुन तो लेते हैं हमारी बात, लेकिन वो घर में उसको अप्लाई नहीं कर पाते जिस तरह से हम उनको बताना चाहते हैं। फिर जब वो नेक्स्ट टाइम हमसे मिलते हैं और हम उनसे पूछते हैं कि आपने बच्चे के साथ काम किया, तो वो कहते हैं कि हमें मतलब हमने कोशिश तो किया था लेकिन हमारे साथ उसने कॉपरेट नहीं किया। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ वो तरीके और वो पूरी स्ट्रेटजी कैसे आपको अपने बच्चे के साथ काम करना है घर पे। तो चलिए शुरू करते हैं हम step by step ये स्ट्रेटजी। देखिए, सबसे पहले जो सबको आपको काम करना है वो है कि अपने बच्चे के साथ आपको ना एक फिक्स जो है जगह निश्चित निश्चित करनी है कि यहीं पर मैं अपने बच्चों को एक्टिविटी कराऊंगा। वो घर का एक कमरा भी हो सकता है, अगर आपका एक ही कमरा है तो आप एक कॉर्नर भी बना सकते हैं, पर आपको ये ध्यान में रखना है कि वो एक फिक्स जगह बच्चे की होनी चाहिए जहां पर आप बच्चे के साथ एक्टिविटी करेंगे। ठीक है, वो और उस कॉर्नर में जो आपने कॉर्नर बना रखा होगा उसमें आपको एक फ़ोटो लगानी होगी जिसमें मतलब कि बच्चे को ये समझ में आ जाए कि मुझे यहीं बैठकर एक्टिविटी करनी है। आ, मैं एक सैंपल दिखा देता हूँ आपको। देखिए, इस तरह का एक फ़ोटो आप देख सकते हैं। इसमें एक लड़का जो बच्चा है जो कुर्सी पे बैठा हुआ है। तो आपको ये फ़ोटो जो है उसका जो भी आपने कॉर्नर बनाया है बच्चे का, जहाँ पर आपने एक बच्चे का चेयर और टेबल लगा रखा है, उस वॉल पे आपको इसको चिपका देना है। ठीक है, तो इससे क्या होगा, बच्चा लिंक कर पाएगा कि हाँ मुझे ये जगह पर बैठकर एक्टिविटी करनी है। तो सबसे पहला हमारा काम यही रहता है कि हम बच्चे का एक फिजिकल स्ट्रक्चर फिक्स एक बना लें जहाँ पर बच्चे के साथ हम हर एक्टिविटी करेंगे। और हमेशा जब भी आप बच्चे को एक्टिविटी दें उसी कॉर्नर में उसी जगह बैठा के आपको बच्चे को देनी है, ठीक है। ये बात का आपको बहुत ध्यान रखना है, नहीं तो पेरेंट्स कई बार बच्चे को एक जगह बिठाते हैं, कभी बेड में बिठाते हैं, कभी सोफे में बिठाते हैं, कभी कहीं बिठाते हैं। तो ये हमें ऐसा नहीं करना है। हमें बच्चे के साथ एक पर्टिकुलर उसका एक स्ट्रक्चर जो बना रखा हमने वहीं पर ही बिठाना है। पहला चीज़ तो पेरेंट्स आपको ये करना है। बात कर लेते हैं दूसरी। देखिए, अब जो भी आपने कॉर्नर तो आपने बना दिया है, अब आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जो भी आप एक्टिविटीज़ बच्चों को देंगे करने को, जो भी आप उसके साथ खेल खेलेंगे, उन सबकी आपको जो है फ़ोटो क्लिक करनी है, फ़ोटो खींचनी है। और उन फ़ोटो को खींचने के बाद आपको उन फ़ोटो को निकालना है, प्रिंट आउट निकालना है, और उसको अगर हो सके तो लेमिनेट कर दीजिए। अगर लेमिनेट नहीं कर सकते तो आप उसको टेप से भी चिपका सकते हैं और उसको आपने वॉल में, दीवार में चिपका देना है, जिससे बच्चे को ये मालूम पड़ जाएगा कि मुझे ये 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 एक्टिविटीज़ करनी है, ठीक है। तो ये इस चीज़ का भी आपको बहुत ध्यान रखना है। ये इसलिए करना है क्योंकि जो हमारे बच्चे होते हैं इनका जो माइंड है बहुत पजल रहता है, उन्हें समझ में नहीं आता है कि हमें क्या करना है, हमें उनको अपने मतलब प्रिडिक्ट प्रिडिक्ट नहीं कर पाते हैं कि आगे क्या होने वाला है। जैसे आपका, मेरा, हम सबका एक शेड्यूल होता है, हम उसको फॉलो करते हैं, ठीक है। हमें पता है कि अभी हमें ब्रेकफास्ट करना है, ब्रेकफास्ट करने के बाद हमें रेडी होना है, हमें ऑफिस जाना है, और ऑफिस में भी हमारे काम हमें पता है कि ये काम करना है। ऑफिस के बाद हमें पता है मार्केट जाना है, मार्केट से हमने जो भी सामान खरीदना है घर आना है। तो पूरा एक टाइम टेबल हमारा बना रहता है और हम उसको फॉलो करते हैं। अगर हमारा भी ये टाइम टेबल नहीं होगा तो हम भी जो है बहुत कन्फ्यूज हो जाएंगे, ठीक है। तो हम भी अपने टाइम टेबल के अनुसार चलते हैं। तो हमारे बच्चे जिनको ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर है या कोई और कंडीशन है, तो उनका माइंड भी बहुत ज़्यादा पजल रहता है, उन्हें भी नहीं मालूम होता है कि क्या उन्हें उनके साथ उन्हें क्या करना है आगे। तो उसको ईजी करने के लिए हमें एक विजुअल टाइम टेबल बनाना पड़ता है बच्चों के लिए कि आपने ये एक्टिविटी करनी है, या पजल करना है, उसके बाद आपने पेंटिंग करनी है, आपने बॉल खेलना है, आपको कुछ भी जो आप उसके साथ करवाना चाहते हैं उसका आपको पिक्चर क्लिक करके दीवार में चिपकाना है। आपको इंटरनेट से भी पिक्चर मिल जाएगा। अगर सपोज करो मैं ब्रशिंग का देख रहा हूँ, नहाने का देख रहा हूँ, खाने का देख रहा हूँ, आप गूगल में इमेज में फ़ोटोज़ वो टाइप करेंगे, फ़ोटो निकल आएगा। हो सकता है अगर ये नहीं तो आप बच्चे का रियल पिक्चर भी आप डाल सकते हैं, बच्चा बैठा हुआ है, ब्रश कर रहा है, वो फोटो भी आप क्लिक करके निकाल सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि एक विजुअल टाइम टेबल बच्चे का हमें बनाना ही बनाना है, जिसमें बच्चे को दिख जाए कि मुझे ये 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 काम करना है, ठीक है। और दूसरा बात होता है कि हमारे जो बच्चे जिनको ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर होता है, ये विजुअल लर्नर होते हैं, ये देखकर जल्दी सीखते हैं। आप एक बात को अगर दस बार बोलेंगे वो उनको समझ में नहीं आएगा, और आप उसको एक बार पिक्चर दिखा देंगे तो वो बच्चा समझ जाएगा। जैसे मैंने कहा था ये सिटिंग वाला है, ये बैठने का अगर आप बच्चे को बोलेंगे पांच बार बोलेंगे बैठो बैठो तो वो उसको नहीं समझ पाएंगे, लेकिन आप एक बैठो के साथ आप एक पिक्चर दिखा देंगे तो बच्चा उसको जल्दी लिंक करके उसको अप्लाई करेगा।
तो यहाँ पर आपको ये काम भी करना है, ठीक है। ये दो बात हो गई। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, जो भी आप टाइम टेबल उसका बनाए, जो आपने मैंने बताया पिक्चर आप उसको बनाइए, लगाइए, टाइम टेबल बनाइए, उसमें एक चीज़ का ध्यान रखना है आपको कि जो जो आप एक्टिविटी बच्चों को करने के लिए लगा रहे हैं कि बच्चे को ये एक्टिविटी मैं कराऊंगा या कराऊंगी, उसमें आपको ये ध्यान रखना है कि जो भी एक्टिविटी होंगी वो एक जैसी ना हो। मतलब अगर आपने कोई बैठने वाली एक्टिविटी लगा रखी है, जैसे मान लो आपने पेंटिंग लगा रखा है जिसमें बच्चा बैठ के करेगा, तो पेंटिंग आपने एक्टिविटी लगाई, उसके बाद आपको कोई मूवमेंट वाली एक्टिविटी बच्चे को देनी है तो वो मूवमेंट वाली एक्टिविटी आप लगाएंगे, फिर उसके बाद कोई बैठने वाली एक्टिविटी लगाएंगे, फिर मूवमेंट वाली एक्टिविटी। तो बच्चे को क्या होगा, ज़्यादा देर ना तो ज़्यादा देर बैठना पड़ेगा और ना ज़्यादा देर वो बच्चा मूवमेंट करेगा। तो हमें ये अपने अकॉर्डिंग, बच्चे के लेवल के अकॉर्डिंग, जितना बच्चे का लेवल है आपको देखना है, उसके अकॉर्डिंग ही आप उस टाइम टेबल को फिक्स करेंगे, लगाएंगे। लेकिन चाहे बच्चे का लेवल कम है या हाई है, पर ये इसका इस चीज़ का ध्यान रखना है कि पहले जो है एक सिटिंग वाली, एक मूवमेंट वाली, एक सिटिंग वाली, एक मूवमेंट वाली, इस तरह की एक्टिविटीज़ आपको वॉल पे या कॉर्नर जो आपने बनाया वहाँ पर लगानी है, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, अभी आपने जो एक्टिविटीज़ तो लगा दी, अब जब आप बच्चे के साथ एक्टिविटीज़ करेंगे, है ना, बच्चे के साथ आपको सपोज अगर एक्टिविटी दे रहे हैं, वो एक्टिविटीज़ भी मैं बताऊंगा आपको कौन कौन सी एक्टिविटीज़ करवानी है, ठीक है। लेकिन ये चीज़ें जो बेसिक चीज़ें वो आपको ध्यान रखना है जो मैं बता रहा हूँ। अब जैसे आपने एक एक्टिविटी बच्चे को दिया है और अब आप चाहते हैं कि इस एक्टिविटी के बाद बच्चा दूसरी एक्टिविटी करेगा, तो उसके दौरान आपको उसको ख़त्म करवाना है वो एक्टिविटी, बच्चे को तैयार करना है उसके लिए। ऐसा नहीं कि आपने सपोज करो पजल दिया बच्चे को, बच्चे ने पजल लगाया, बच्चे ने पजल खत्म कर दिया, फिर आपने उसको फिर चलो आ जाओ आप मूवमेंट वाली एक्टिविटी करेंगे, तो इस तरह से नहीं करना है। आपको क्या करना है, एक एक्टिविटी खत्म होने से जब दूसरी एक्टिविटी एक्टिविटी में बच्चे को भेजोगे, उस उसे हम ट्रांजिशन बोलते हैं, उसके लिए बच्चे को तैयार करना है। सपोज करो मैं बच्चे को पजल करवा रहा हूँ, उसके बाद बच्चे को मैंने जो है झूला भेजना है, तो पहले जब पजल लगाएगा बच्चा, पजल जैसे खत्म होगा उसके बाद मैं उसके साथ फाइव क्लैप काउंट करूंगा। जैसे चलिए पजल बच्चे ने फिनिश कर दिया, अब चलो क्लैपिंग करेंगे, five four three two one zero, आपने जीरो बोला और आपने बोला पजल एक्टिविटी फिनिश, आपने इसको बताना है पजल एक्टिविटी फिनिश हो गई, अब चलो हम स्विंग झूला जाएंगे। तो बच्चे का माइंड क्या है, हम आपने तैयार किया बच्चे को कि एक एक्टिविटी से दूसरी एक्टिविटी में भेजने के लिए फाइव क्लैप करके। अब वैसे बच्चा झूले में गया, मूवमेंट वाली एक्टिविटी आपने दी, अब थोड़ी देर बच्चे ने झूला झूला, फिर आप चाहते हैं कि बच्चा वापस आके बैठे क्योंकि सिटिंग एक्टिविटी है उसके बाद, फिर आपने वहां पर भी वही करना है। अब झूला टाइम हम खत्म करेंगे, उसके बाद हमें बैठना है, चलो थोड़ी देर झूला झूला, उसके बाद आपने फिर काउंट किया फाइव, मैं काउंटिंग कर रही हूँ, कर रहा हूँ, उसके बाद हम जाएंगे क्लास में, झूला झूला, उसके बाद फिर counting five four three two one zero, और फिर आपने वापस बच्चे को आके बिठाना है। अब यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान रखना है कि हो सकता है स्टार्टिंग में बच्चा ना माने आपका कहना, तो आपको बच्चे को फिजिकल प्रॉब्लम देके, मतलब उसको हाथ पकड़ के आपने उसको बिठाना है, बिठाना ही बिठाना है स्टार्टिंग में। तो क्या होगा इससे बच्चा जो है, अगर बच्चा नहीं बैठता है तो वो बच्चा लिंक करेगा, हाँ कि यहाँ पर बच्चे को क्लियर हो जाएगा कि हाँ जब भी फाइव काउंट किया जाता है एक्टिविटी के बाद बैकवर्ड काउंटिंग की जाती है, खत्म किया जाता है, खत्म बोला जाता है, इसका मतलब मुझे उस एक्टिविटी से हटना है, चले जाना है और दूसरी जगह बैठना है।
तो बच्चा इस चीज़ को समझने लग जाता है। दूसरा, आपने जैसे एक मूवमेंट, एक सिटिंग एक्टिविटी कराई, मूवमेंट एक्टिविटी कराई, सिटिंग मूवमेंट, तो बच्चे का आपके साथ एक ट्रस्ट बिल्ड हो जाता है। बच्चे को ऐसा नहीं लगता कि हाँ मुझे अभी एक घंटा बिठा के यहाँ बिठाएगी और एक्टिविटी कराएगी, बच्चे को ऐसा नहीं लगता। बच्चे को मालूम होता है हाँ ये टास्क दिया गया है, इसको ख़त्म करने के बाद मुझे पक्का मम्मी फिर या मम्मी या पापा मुझे कुछ दूसरी एक्टिविटी, मूवमेंट वाली एक्टिविटी करने को देंगे। तो बच्चा इसको बहुत जल्दी कैच कर लेते हैं। ठीक है, तो आपको फिर इस तरह से करना है। ये बात हो गई। नेक्स्ट बात कर लेते हैं। देखिए, जो एक्टिविटीज़ आप बच्चे को कराएंगे उसमें आपको काफ़ी मतलब वैरायटीज़ वाली एक्टिविटी करवानी पड़ेगी, जिसमें सेंसरी भी यूज़ हो बच्चे का, बच्चे का मूवमेंट भी यूज़ हो, बच्चे का कॉग्निशन भी यूज़ हो, सारी चीज़ों का ध्यान रख-, रखते हुए आपको वो एक्टिविटी करवानी है। और एक बात आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि जो भी अगर आप बच्चे से बात कर रहे हैं, जो भी आपने कमेंट किया है बच्चे को, उसको फुलफिल करना है। चाहे आपने बच्चे को किसी चीज़ के लिए येस किया है या किसी चीज़ के लिए ना किया है। आ, इसको थोड़ा सा मैं क्लियर समझा देता हूँ। सपोज करो आपने बोला बच्चे को कुर्सी में बैठो, चल बैठो और ये पजल करो, और बच्चा रोने लग गया, उसे वो नहीं माना, वो बिल्कुल भी बैठा है कुर्सी में लेकिन वो मान नहीं रहा, रोने रो रहा है वो। तो आपने अगर बोला है कि एक्टिविटी पजल करना है तो फिर करना है। फिर आपको उसको हाथ पकड़ के बच्चे से आपको आप ही कर दो, पर लेकिन बच्चे का हाथ पकड़ के करवा दीजिए एक्टिविटी और उसका ख़त्म कर दीजिए, ठीक है, उसको भेज दीजिए। ऐसे ही अगर आपने बच्चे को बोला है कि बच्चे ने मान लो कुछ चीज़ डिमांड किया, खाने की चीज़ या कुछ टॉय मांगा उसने, आपने कहा नहीं अभी नहीं मिलेगा आपको, तो फिर बच्चा रोने लगे, परेशान हुए, तो आप कई बार पेरेंट्स क्या होता है, बच्चे रोता है, परेशान होता है, पेरेंट्स ला के दे देते हैं, फिर आपको वो नहीं देना है, आपने नहीं बोला है वो चीज़ के लिए तो आपको फिर उसको नहीं देना है। इसी प्रकार से कुछ चीज़ आपने उसको बोला कि इसके बाद मैं आपको ये दूंगा, है ना, ये चीज़ आपको ला के दूंगा, तो अगर आपने येस बोला है किसी चीज़ के लिए तो चाहे कुछ भी हो जाए फिर आपको वो चीज़ बच्चे को प्रोवाइड करना ही करना होगा। इससे क्या होगा कि बच्चे का जो है बॉन्ड जो है आपके साथ एक, एक रिलेशन अच्छा बिल्ड हो जाएगा, अच्छी बॉन्डिंग हो जाएगी आपकी बच्चे के साथ। तो बच्चे को ये समझ में लग, समझने लग जाएंगे कि हाँ कि ये मेरे मम्मी पापा जो भी मतलब अ, मुझे ऐसा नहीं कि सिर्फ एक्टिविटी कराते हैं, जो मैं चाहता हूँ मेरे फुलफिल भी करते हैं मेरी इच्छा को, ठीक है। तो यहाँ पर मैं उनको डोमिनेट नहीं कर सकता हूँ। तो ये बच्चे हमारी जल्दी कैच कर लेते हैं। तो इन चीज़ों का भी आपको बहुत ध्यान रखना है कि जो आपने कमेंट किया उसको फुलफिल करना है, ठीक है। एक और चीज़ का हमें ध्यान रखना है कि जब भी आप बच्चे को एक्टिविटी कराएंगे, देखिए हम जो जितने भी हमारे थेरेपिस्ट या टीचर होते हैं, हम बच्चे, हमारे बच्चे जिनको ऑटिज्म या कुछ भी कंडीशन वाले, आ, बच्चे जिनको कुछ भी कंडीशन हो, हम उनके साथ ना बिल्कुल फन वे में और एक बिल्कुल फ्रेंड, फ्रेंडली, आ, आ, माहौल बनाकर उनके साथ हम काम करते हैं। बिल्कुल ऐसे स्ट्रिक्ट होकर बिल्कुल भी काम नहीं करते हैं। तो आपको भी बच्चे के साथ बहुत ही फन वे तरीके में काम करना होगा, बच्चे के लेवल में आके काम करना होगा।
ठीक है, तभी आप बच्चे को, बच्चे से आप अपनी बॉन्डिंग मजबूत कर पाएंगे। अगर आप बच्चे के साथ थोड़ा स्ट्रिक्ट होकर काम करेंगे, थोड़ा सा गुस्सा दिखा के काम करेंगे, तो बच्चे हमारे फिर घबरा जाएंगे, डर जाएंगे, शायद आपको इतना रिस्पॉन्ड नहीं करेंगे। तो जितना ज़्यादा, जितना हो सके आपको कोशिश करना है कि आप बच्चे के साथ हमेशा मुस्कुरा कर एक फन वे में इस तरह से काम करिएगा। और हो सके तो पॉसिबल हो पाए तो अपनी जो वॉइस है, आवाज़ जो है, उसको आपको मॉड्यूल मॉड्यूलेशन करते रहना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि जैसे मान लो आप पजल करवा रहे हैं बच्चे को, आपने एनिमल्स के पजल दिए हैं, आपने बच्चा पजल लगा रहा है और हम यूँ बैठे हैं, हाँ चलो पजल लगाओ, करो, हाँ फिनिश करो, फिर इसके बाद हम आपको झूला ले जाएंगे, इस तरह से नहीं। अगर बच्चा पजल वाली एक्टिविटी कर रहा है तो सपोज करो उसमें एनिमल्स बने हुए हैं, आपने बोला लायन, आपने लॉयन की आवाज़ निकाली, काव, काव सेज, काव कैसे करता है, मुंह, फिर आपने लगाया देखो ये ये क्या है, ये तो डॉग है, डॉग। कहने का मतलब ये है कि आप देख सकते हैं कि कैसे मैं अपनी आवाज़ों को उतार चढ़ाव, इसका बड़ा भारी पतला इस तरह से बना रहा हूँ, इसको इंटोनेशन में ला रहा हूँ। तो आपको भी इस तरह से आवाज़ों को चेंज करते हुए बच्चों के साथ काम करना है, इससे बच्चे ज़्यादा अटेंशन दे पाएंगे आप पे और उनको इंटरेस्ट भी आएगा। ठीक है, जैसे काफ़ी काफ़ी बार पेरेंट्स बोलते हैं ना कि बच्चा आई कांटेक्ट नहीं देता है, अटेंशन नहीं देता है, इन इन चीज़ों से जो हम स्ट्रेटजी में आपको बता रहा हूँ, इससे बच्चे की जो आई कांटेक्ट बहुत जल्दी आ जाता है, अटेंशन बच्चा देता है। ठीक है, और जो हाइपर एक्टिविटी वाली बात करते हैं हम कि बच्चे में बहुत ज़्यादा हाइपर एक्टिविटी होती है, बच्चा बहुत भाग दौड़ ज़्यादा करता है, तो वो भी काफ़ी रिड्यूस हो जाता है जब हम उसके लिए पूरा इस तरह से जो मैं आपको तरीके बता रहा हूँ इस तरह से आप काम करेंगे तो। ठीक है, तो ये स्ट्रेटजी जो मैंने आपको बताया। अब एक्टिविटीज़ कौन कौन सी करनी है इस पर भी हम बात कर लेते हैं। ठीक है, एक्टिविटीज़ बहुत सी हो सकती हैं, बहुत सी एक्टिविटीज़ आप बच्चों को करवा सकते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ, कुछ एक्टिविटीज़ सजेस्ट करता हूँ। अगर मैं बात करता हूँ पेंटिंग, ठीक है, या आर्ट एंड क्राफ्ट, अगर मैं आपने एक विजुअल टाइम टेबल बनाया है बच्चे का, तो आप उसमें एक आर्ट एंड क्राफ्ट डाल सकते हैं। आर्ट एंड क्राफ्ट, अब आर्ट एंड क्राफ्ट में पेंटिंग भी आ जाएगा, आप उसमें जो है बच्चे के साथ कलरिंग करवा सकते हैं, और आप पेस्टिंग, टेयरिंग पेस्टिंग, आपने पेपर फाड़े, पेपर फाड़ के चिपकाने वाला काम करवा सकते हैं। बच्चे का लेवल अच्छा है तो आप बच्चे को कैंची का, कैंची से पेस्टिंग करवा सकते, कटिंग करवा सकते हैं। आपने शेप्स बना दिए अलग अलग और बच्चे को आपने काटने के लिए दे दिया। अगर बच्चे का शेप नहीं काट पा रहा है तो आप बच्चे को लाइन एक ए फोर साइज में आपने लाइन खींच के दे दिया और बच्चे को उसे वो काटने के लिए बोला तो बच्चा वो काट लेगा। अगर शेप्स काट लेता है तो आप कोई फिगर बना सकते हैं, हाउस बना दिया आपने, कोई कार बना दिया, फ्लावर बना दिया, तो बच्चा फिर उसको कटिंग करेगा। तो कलरिंग दे दिया आपने, फिंगर पेंटिंग आप बच्चे को दे सकते हैं, फिंगर पेंटिंग दे सकते हैं। तो कहने का मतलब है कि आर्ट एंड क्राफ्ट एक्टिविटीज़ बच्चों को आप करवा सकते हैं, उसमें आप वैरायटीज़ ला सकते हैं। ठीक है, ऐसे ही जैसे मैंने पजल की बात किया था, पजल एक्टिविटी आप बच्चों को दे सकते हैं। पजल में आपके ब्लॉक्स वगैरह आ जाते हैं, ब्लॉक्स दे सकते हैं, टावर बनाने वाला गेम बच्चे के साथ खेल सकते हैं। और अब ये देखना है कि बच्चे का लेवल क्या है, वो आपको देखना है कि आपका बच्चे का लेवल कितना आ, कितना है, अगर हाई है या कम है, उसके अकॉर्डिंग आप बच्चों को पजल दे सकते हैं। पजल में भी वैरायटीज़ आती हैं, आप जिक्सो पजल दे सकते हैं या वुडन पजल दे सकते हैं, one piece, two piece, three piece वाले पजल आते हैं वो दे सकते हैं। और अगर लेवल ज़्यादा हाई है तो आप कॉम्प्लेक्स पजल भी आप बच्चों को करने को दे सकते हैं। पिक्चर मैचिंग कार्ड आते हैं, मार्केट में मिल जाएगा आपको। अगर आप अमेजोन में जाएँ टाइप करेंगे picture matching card for language development, वो आपको मिल जाएगा, आप वो बच्चे के साथ करवा सकते हैं। तो ये सब एक्टिविटीज़ आप बच्चों को करवा सकते हैं, ठीक है। ये सिटिंग एक्टिविटी हो गई। सेंसरी एक्टिविटी आप बच्चों को दे सकते हैं, बच्चे बहुत पसंद करते हैं। और देखा है देखा गया है ज़्यादातर जिन बच्चों को ऑटिज्म या ADHD होता है उनमें सेंसरी इश्यूज भी काफ़ी रहते हैं। तो आप सेंसरी एक्टिविटी बच्चों को कराएंगे तो वो काफ़ी ज़्यादा उनकी जो एक हाइपर एक्टिविटी है, इम्पल्सिविटी है, वो बहुत ही रिड्यूस हो जाती है, बहुत कम हो जाती है और बच्चा काम डाउन काम डाउन भी हो जाता है। सेंसरी एक्टिविटी मेरा मतलब हो गया आप वाटर प्ले दे सकते हैं बच्चों को, है ना। टब में आपने पानी के साथ करवा दिया, आपने क्या है बच्चे को बॉटल दे दिया, ग्लास दे दिया, बच्चों को पोरिंग करने के लिए दे, दे सकते हैं। वाटर बॉटल <clears throat> ग्लास से जो है बोतल में पानी डालने को आप दे सकते हैं। पानी में आप थोड़ा ग्लिटर या कलर्स डाल सकते हैं जिससे बच्चे को अच्छा लगेगा। उसमें बीड्स वगैरह डाल सकते हैं, है ना, जो आते हैं मोती आते हैं वो डाल सकते हैं। बच्चा उसमें से मोती निकाल के माला बनाएगा या बॉटल के अंदर डालेगा, ठीक है। इस तरह की चीज़ें आप कर सकते हैं। सेविंग फॉर्म जो आता है ना, सेविंग करने का फॉर्म जो होता है वो दे सकते हैं आप, वो भी बच्चे बहुत इंजॉय करते हैं। आपने टेबल में सेविंग फॉर्म डाल दिया और उसमें बच्चे जो है आराम से अपना खेल सकते हैं। खेल कर जो है आप उसमें कोई पैटर्न ड्रॉ करने को दे सकते हैं, या उस फॉर्म में आपने कुछ राजमा के दाने छोटे छोटे दाने डाल सकते हैं जिसको बच्चा जो है अलग करेगा। इस तरह की चीज़ आप उस फॉर्म सेविंग फॉर्म में दे सकते हैं। स्लाइम वगैरह दे सकते हैं, प्लेडो दे सकते हैं। ये जितने भी सेंसरी एक्टिविटी है बच्चों को आप करवा सकते हैं, ठीक है। ऐसे ही अगर मैं मूवमेंट एक्टिविटी की बात करूं, हमने क्योंकि टाइम टेबल में अपने मूवमेंट एक्टिविटी भी डाला है, तो मूवमेंट एक्टिविटी में आप बच्चे के साथ जंपिंग एक्टिविटी करवा सकते हैं, जंपिंग जैक करवा सकते हैं, ट्रैम्पोलिन में जंप करने वाला एक्टिविटी आप बच्चों को दे सकते हैं, बॉल कैच करने वाला, थ्रो करने वाला, है ना, इस तरह का बड़ी बॉल को पकड़ने का दे सकते हैं। बैलून बैलून को भी आप एक दूसरे को पास करने वाला गेम करवा सकते हैं बच्चे के साथ, होपिंग करवा सकते हैं, एनिमल वॉक करवा सकते हैं आप बच्चों के साथ। और और आप और भी जो कोई भी जो मूवमेंट वाली गेम है आप वो बच्चों को दे सकते हैं, ठीक है, जिसमें बच्चे का पूरा मतलब एक हैवी वर्क, मतलब पूरा ग्रॉस मोटर यूज़ होता हो, कोई भारी सामान को पुश करने वाला गेम, पुल करने वाला गेम, इस तरह की चीज़ें आप बच्चों को दे सकते हैं। ये देखना है कि बच्चे का लेवल क्या है, बच्चे का एज क्या है, ठीक है। ये जितने भी एक्टिविटी मैं आपको बता रहा हूँ, ऐसा नहीं है कोई फिक्स एज नहीं है कि इस एज के बच्चों को ही देना है, आप हर एक बच्चे को एज के बच्चे को दे सकते हैं। बस ये है कि इसमें आपको देखना है, अगर छोटा है तो उसको उसी तरह से आप उसको उस एक्टिविटी को टेलर करेंगे, ईजी करके आप बच्चों को करवाएंगे, ठीक है। इसके साथ ही आप बच्चों को स्टोरी स्टोरी टेलिंग करवा सकते हैं, बच्चों को कहानी सुना सकते हैं प्रॉप्स के साथ, प्रॉप्स का इस्तेमाल करके बच्चों को कहानी सुना सकते हैं और पोएम सुना सकते हैं, एक्शन पोएम बच्चों को सुना सकते हैं, म्यूजिकल चेयर आप बच्चों के साथ खेल सकते हैं, ठीक है। पिक्चर रीडिंग बुक बच्चे के साथ कर सकते हैं। तो क्या एक्टिविटीज़ बहुत सारी हैं आप जो बच्चों के साथ यूज कर सकते हैं।
रीडिंग टाइम भी आप अपने टाइम टेबल में लगा सकते हैं। रीडिंग टाइम ऐसा नहीं है कि उसमें कोई किताब पढ़ना हो। रीडिंग टाइम अगर आपने डाला है तो कोई एक छोटी ऐसी कोई पिक्चर पिक्चर बुक ऐसे देखना है जिसमें बड़ी बड़ी पिक्चर बनी हो, उसको बस पिक्चर देखने वाला आप एक्टिविटी करवा सकते हैं। पिक्चर आइडेंटिफाई आइडेंटिफाई करने वाला गेम करवा सक, करवा सकते हैं, जिसमें पजल्स वो सॉरी फ्लैश कार्ड मिलते हैं मार्केट में, आप वो भी डालेंगे वो मिल जाएगा आपको अमेजन में। आप जो है फ्लैश कार्ड जिसमें चित्र वगैरह बने होंगे वो आप बच्चों को दे सकते हैं। मैचिंग उसमें आ जाती है, आइडेंटिफिकेशन उसमें आ जाता है। आप इस तरह की एक्टिविटी बच्चों को करवा सकते हैं, ठीक है। और बच्चों को कामिंग एक्टिविटी भी बहुत ज़रूरी है हमारे बच्चों को देने के लिए, जिससे वो अपने क्या सेंसरी, अपने आप के सेंसरी रेगुलेट कर पाएँ। कामिंग एक्टिविटी में आप बच्चों को रिलैक्सेशन टाइम जो मैं हर अपने बच्चों को देता हूँ, इसमें क्या करना होता है कि बच्चे को जो है डीप डीप प्रेशर हम प्रोवाइड करते हैं। बच्चा अगर आपने बच्चे को फ्लोर में लेटा दिया है, उसके ऊपर से आपने एक वैसे तो हम जिम बॉल यूज़ करते हैं, अगर जिम बॉल नहीं है आपके पास तो आप तकिया या कोई कुशन जो है, कुशन से या जो आपकी रजाई है उसको फोल्ड करके कंबल को, उससे आप बच्चे को प्रेस दे सकते हैं उसके बॉडी में, ठीक है। बैक साइड में पूरे हाथों में एक, एक प्रेशर दे सकते हैं, इससे बच्चा बहुत काम हो जाता है। रूम को डार्क करके म्यूज़िक, लाइट म्यूजिक प्ले करके बच्चों को हेड डाउन करने के लिए बोल सकते हैं, रिलैक्सेशन इसको मैं बोलता हूँ कि आप बैकग्राउंड में म्यूजिक चल रहा है और आप जो है हेड डाउन करके बैठे हैं, बच्चा भी बैठा हुआ है विदाउट एनी साउंड, सब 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 शांत चुपचाप होके बैठे हुए हैं और म्यूजिक चल रहा है, बच्चे ने अपनी आईज क्लोज कर रखी है, तो इसे हम बोलते हैं कामिंग एक्टिविटी। ऐसे ही आप बच्चों को योगा वगैरह करवा सकते हैं, ठीक है। तो ये एक्टिविटी भी है बच्चों की, जो हम बात करते हैं ना हाइपर एक्टिविटी बहुत ज़्यादा हो जाती है, उसको कम करने के लिए वो यूज़फुल रहती है, मदद करता है। तो इस तरह की एक्टिविटी आप बच्चों को करवा सकते हैं। अगर बच्चा छोटा है या फोर इयर्स का, फाइव ईयर्स, सिक्स ईयर का है बच्चा है, तो आप उसके साथ जो है प्रिटेंड प्ले भी कर सकते हैं। प्रिटेंड प्ले में आप जो है बच्चे के साथ एक ड्रामेटिक प्ले जिसे हम बोलते हैं, इमेजिनेशन प्ले हम जिसे बोलते हैं, वो आप बच्चे के साथ करवा सकते हैं। जैसे डॉक्टर डॉक्टर सेट खेल सकते हैं, किचन सेट आप बच्चे के साथ खेल सकते हैं। आप बच्चों को सिखा सकते हैं कि इस तरह का ये डॉल है, किसी डॉल को ला, ला के उसको साथ बच्चों के साथ खिला सकते हैं आप। तो प्रिटेंड प्ले आप बच्चे के साथ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये भी एक्टिविटी है बच्चों के साथ करते हैं। तो यही एक्टिविटीज़ हैं जो मैंने आपको बताई हैं। इस इससे जब अगर आप इस इस सारी एक्टिविटी बच्चे साथ करवाते हैं, अपने टाइम टेबल में मेंशन करते हैं, आज आपने एक एक्टिविटी किया, नेक्स्ट डे आपने दूसरी activity, next day next activity, तो इस तरह से आपने जितनी भी मैंने एक्टिविटी बताई उसको आप अपने विजुअल टाइम टेबल में लगाएंगे बच्चे के साथ और काम करेंगे तो बच्चे के हर एक एरिया में इंप्रूवमेंट आएगा। अगर मैं बात करूँ उसके स्पीच में, तो स्पीच के लिए मैंने आप बताया है लैंग्वेज डेवलपमेंट के लिए बुक रीडिंग है, ये प्रिटेंड प्ले है, म्यूज़िक है, इससे बच्चे की स्पीच में बहुत इंप्रूवमेंट आता है। तो बच्चे का इंप्रूवमेंट भी, स्पीच भी डेवलप होगा, हाइपर एक्टिविटी बच्चे कम हो जाएगी, जो मैंने आपको कामिंग एक्टिविटी बताई है उससे।
उनकी हाइपर एक्टिविटी रिड्यूस रिड्यूस हो जाएगी। और साथ ही साथ जो ये पूरा जो स्ट्रेटेजी जो तरीके मैंने बताए हैं कि पहले इस तरह से करवाना है, फिर मूवमेंट देना है, फिर करना है, फिर मूवमेंट देना है, फिर उसको रिलैक्सेशन देना है, तो इससे भी ऑटोमेटिक जो बच्चे की हाइपर एक्टिविटी जो है बहुत कम हो जाती है। ठीक है, कॉग्निशन बच्चे का बढ़ेगा। आप इसमें अपना अकेडमिक अगर बच्चे का लेवल अच्छा है तो आप उसमें भी आप कुछ वर्कशीट यूज कर सकते हैं जिसमें बच्चे को आप जो है अकेडमिकली कुछ करवा सकते हैं, वो भी टाइम टेबल में आप डाल सकते हैं। ठीक है, जैसे pre writing pattern pre writing skill आप बच्चों को करवा सकते हैं, मैथ्स का मैथ्स करवा सकते हैं जिसमें आप बच्चों को ईजी नंबर रिकॉग्निशन करवा सकते हैं, शॉर्टिंग करवा सकते हैं। तो काफ़ी एक्टिविटीज़ हैं हम जो बच्चों को करवाते हैं, आप जो करवा सकते हैं घर में। तो एक बार अगर आपको ये बच्चा अगर आपको फॉलो करने लग जाए, आपकी जो स्ट्रेटेजी है उसको मान, आपकी कमांड को फॉलो करने लग जाए, फिर तो आप बहुत सी चीज़ें बच्चों को करवा सकते हैं। आपको अपने आप इसे नए नए आइडियाज़ आ जाएंगे, है ना। मेन होता है बच्चे का सिटिंग टॉलरेंस बढ़ जाए, अटेंशन उसका बढ़ जाए और आपके कमांड को फॉलो करने लग जाए। उसके बाद तो फिर आपके पास एक से एक आइडियाज़ आ जाएंगे, आप वो एक्टिविटी करवाइए, बच्चे का जो है हर स्किल्स में इंप्रूवमेंट आते रहेगा। और आप जब इसको फॉलो करते रहेंगे तो आप धीरे धीरे आप खुद देखेंगे कि बच्चे में काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट आ जाता है। ठीक है पेरेंट्स, तो ये आज का मेरा वीडियो इसी टॉपिक पे था कि कैसे हम बच्चों के साथ काम करें और क्या-क्या एक्टिविटीज़ हम बच्चों को करवाएं। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको कुछ हेल्पफुल लगा होगा। और कुछ अगर आपके कंसर्न है कमेंट बॉक्स में मुझे मेंशन कीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। तो आप सभी को मिलता हूँ मैं अगली वीडियो में। सबको नमस्कार।